पुर्देश में भाजपा सरकार आने के बाद सरकार द्वरा सरकारी विध्यालियों की सिक्षा में सुधार के लगातार प्रियास किये जा रहे हैं लेकिन इसका असर जमीनी स्तर पर नजर नहीं आ रहा है क्योंकि विकास खंड मुसाफिर खाना के हटगरवा गाउं में स्तित प्राथमिक विध्यालिय की दुर्दशा देखी जाए तो ऐसा ही अनुमान लगा जा सकता है यहाँ पर बरसाथ हो या गर्मी साल में आट से नौ महिने पानी भरा ही रहता है इससे वहाँ पढ़ने वाले बच्चों के सपने पानी पानी हो रहे हैं अगर विध्यालिय की वस्ता की बात की जाये तो विध्यालिय में सौचाले की स्तिती भी कुछ ठीक नहीं है सभी कमरों में बच्चों को बैठने को ब्रेंच तक नहीं है अधिकांश तहा बच्चे बोरो पर वैट कर पढ़ाई करते हैं और तो और आवागामन के रास्ते में भी कई जगाओं पर जल जमाव है जिससे होकर गुजरते हुए बच्चे गिरते परते भी रहते हैं अखिरकार अब नहीं तो कब बदलेगी सरकारी विध्याले की बदहाल सी ववस्ता इसकूल में गंदा पानी जमा होने से संक्रामक बीमारियों का भी खत्रा हो गया है इसी डर से अविवावक अपने बच्चों को विध्याले नहीं भेजना चाहते विध्याले की अध्यापिका परवीन अक्तर ने बताया कि इसकी शिकायत कई बार अध्यकारियों से की जा चुकी है लेकिन सिती आज भी जैसकी तर्ष बनी हुई है किया नाम है अपका हर्वीन अक्तर विध्याले में पानी अनी भरा है तर्ष यह पानी हम एसा वरा रहता है था इसमें कैसे बच्चे आप पढ़ने आते हैं हम लोग अपने बाइक से जाते हैं उनको लेकर आते हैं सर देली का इस तरह कोई आना ही नहीं चाहता तर इसमें मैं नहीं कोद्ट नियुक्त कुंट इसकी कि शिकायत आप लोगों को पिवेखना करते हैं बसे मीडिया वाले आते हैं कि अपना आजाते हैं क्या विषय inv evolved सर बीमार क्या हम लोग मतलब मौका भी नहीं देते पानी बाहर से मंगवाते हैं सर नल वल भी नहीं चलता है सर चालू हालत में हैं लेकिन पानी पीने योग हम जब हम लोग नहीं पीते हैं तो कैसे बच्चों के पिलाएं ओनन के लिए अमेठी से एस पीतिवारी की डिपोर्ट